आपका अगला सवाल है, लोहे पर जंग, रस्ट किस कारण लगती है? आपके ऑप्शंस है ए फेरिक ऑक्साइड से, बी जलयोजित फेरस तथा फेरिक ऑक्साइड से, सी क्षारकीय फेरस एवं फेरिक कार्बोनेट से, डी उपर्युक्त सभी के कारण। इसका सही जवाब है डी उपर्युक्त सभी के कारण। आपका अगला सवाल है, आंसुओं टेयर्स में कौन सा पदार्थ घुला रहता है? आपके ऑप्शंस है ए सामान्य नमक, बी समुद्र, सी स्टार्च, डी ग्लूकोज। इसका सही जवाब है ए सामान्य नमक। आपका अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी एक मिश्र धातु है? आपके ऑप्शंस है ए जस्ता, बी स्टील, सी सीसा, डी एल्यूमिनियम। इसका सही जवाब है बी स्टील। आपका अगला सवाल है, इन्सुलिन इंसुलाइन की खोज किसने की थी? आपके ऑप्शंस है ए बैंटिंग ने, बी डोमेक ने, सी रोनाल्ड रॉस ने, डी हार्वे ने। इसका सही जवाब है ए बैंटिंग ने। आपका अगला सवाल है, वनस्पति तेलों को घी में परिवर्तित किया जाता है? आपके ऑप्शंस है ए ऊष्मा उपचार हीट ट्रीटमेंट से, बी हाइड्रोजनीकरण द्वारा, सी ऑक्सीजन द्वारा, डी एंजाइमों एंजाइम्स के द्वारा। इसका सही जवाब है बी हाइड्रोजनीकरण द्वारा। आपका अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी ईंधन गैस फ्यूल गैस नहीं है? आपके ऑप्शंस है ए भाप अंगार gas water gas, B producer gas producer gas, C हास गैस लाफिंग गैस, डी मार्श गैस मास गैस। इसका सही जवाब है सी हास गैस लाफिंग गैस।